जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखो, Delhi police A W T P O का एग्जाम हो चुका है। अब सबसे बड़ी बात है कि उसका कट ऑफ कितना जा सकता है, ठीक है, आंसर की कब तक आएगी, इस तरीके के आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं, तो उन सभी का हम यहाँ पर डाउट क्लियर करने वाले हैं। साथ ही साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में कि लगभग कितनी कट ऑफ जा सकती है, तो इसके बारे में हम डिटेल से यहाँ पर बात करने वाले हैं। देखो, टोटल पोस्ट की हम बात करें तो आठ सौ सत्तावन टोटल पोस्ट थी, जिसमें दो सौ चौरासी फीमेल की थी और पाँच सौ सत्तर मेल की थी। टोटल फॉर्म भरे गए थे पाँच लाख बासठ हज़ार तीन सौ चौवन टोटल फॉर्म भरे गए थे। इसमें यदि हम अटेंडेंस की बात करें तो लगभग 40 परसेंट के आसपास कैंडिडेटों ने पेपर दिया था। इससे पहले जो मिनिस्ट्रियल हेड कांस्टेबल का पेपर हुआ था उसमें लगभग 45 से 50 परसेंट कैंडिडेटों ने पेपर दिया था और यहाँ पर ओनली 40 परसेंट कैंडिडेटों ने पेपर दिया है। तो लगभग दो लाख चौबीस हज़ार कैंडिडेटों ने यहाँ पर पेपर दिया था। पेपर लेवल की हम बात करें, देखो पेपर 27 तारीख और 28 तारीख, 27 28 दो, इन दो दिनों तक ये पेपर चला था। तो यदि हम पेपर लेवल की हम बात करें तो यहाँ पर मॉडरेट लेवल का पेपर था, टफ लेवल का पेपर नहीं था, मॉडरेट लेवल का पेपर था। Delhi police मिनिस्टर का जो पेपर था वो भी एक मॉडरेट लेवल का पेपर था। और यहाँ पर फिजिकल के लिए लगभग सत्रह हजार कैंडिडेटों को पास किया जाएगा। कितने? सत्रह हजार कैंडिडेटों को यहाँ पर पास किया जाना है, मतलब बीस गुना कैंडिडेटों को यहाँ पर फिजिकल के लिए पास करेंगे। जितनी वैकेंसी है उसका बीस गुना कैंडिडेटों को फिजिकल के लिए पास करेंगे। फिर बहुत सारे कैंडिडेट फिजिकल में फेल हो जाएंगे, फिर मेडिकल में फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से रेशियो लास्ट में आकर वही आठ सौ सत्तावन का बचेगा फाइनल रिजल्ट में। अब यहाँ पर हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना क्या जा सकता है। तो यहाँ पर मैं कैटेगरी वाइज बात करता हूँ, मेल और फीमेल दोनों को कवर करते हुए बात करते हैं हम। जनरल की मेल की जाएगी सड़सठ से सत्तर के बीच में, फीमेल की अट्ठावन से बासठ के बीच में। OBC की मेल की पैंसठ से अड़सठ के बीच में, फीमेल की पचपन से अट्ठावन के बीच में रहने वाली है। EWS की मेल की अट्ठावन से इकसठ के बीच में और फीमेल की अड़तालीस से इक्यावन के बीच में रहने वाली है। SC की मेल की पचपन से अट्ठावन के बीच में और फीमेल की पैंतालीस से अड़तालीस के बीच में रहने वाली है। ST की मेल की बावन से पचपन के बीच में और फीमेल की बयालीस से पैंतालीस के बीच में रहने वाली है। अप्रॉक्स कट ऑफ इसी रेंज में रहने वाली है। आपके, आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, आपको कितने क्वेश्चन ठीक होने का अनुमान है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, प्लीज़ ये एक बार कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताना और आप बताना कि आपके अकॉर्डिंग कट ऑफ कितना क्या जा सकता है, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।